हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। तो बच्चों, आज के इस वीडियो में हम रिजल्ट से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में देखेंगे। सीबीएसई का वेटेज और result on either two terms examinations के बारे में सीबीएसई का क्या कहना है, यानी कि दोनों टर्म में जो हमने एग्जामिनेशन दिए हैं तो जिस भी टर्म में आपका ज़्यादा मार्क्स आया है अगर उस पर रिजल्ट निकाला जाए तो इससे किस प्रकार से स्टूडेंट्स का बेनिफिट होगा और इस पर सीबीएसई क्या कह रही है, तो इन सब चीज़ों के बारे में देखेंगे। रिज़ल्ट आपका किस तरह से तैयार किया जा रहा है, तो इन सब चीज़ों के बारे में अभी आप लोग को मैं बताने जा रहा हूँ। यहाँ पे अगर हम Copy Checking और रिज़ल्ट के डेट का बात करें तो दिया गया है न्यूज़ में कि the Central Board of Secondary Education has asked the school to speed up the evaluation process to prepare the CBSE term two results as soon as possible. CBSE ने ये स्कूलों से कहा है कि जो इवैल्यूएशन प्रोसेस है, यानी जो कॉपियों की चेकिंग है वो तेज़ी से करे, जिससे कि cbse term 2 की जो रिज़ल्ट है वो जल्द से जल्द तैयार कर सके। ठीक है। The board has also asked the school to evaluate twice as many answer sheet as possible, यानी कि दोगुने रफ्तार से कॉपियों की चेकिंग करने के लिए सीबीएसई ने यहाँ पे कहा है। अब अगर तेज़ी से कॉपियों की चेकिंग होती है तो ये स्टूडेंट्स के लिए हमेशा बेनिफिट होता है। ठीक है, ऑब्वियसली इसमें आपके four to five marks extra बढ़ने के चांसेज होते हैं, क्योंकि जो थ्योरी टाइप के क्वेश्चंस होते हैं, जो लॉन्ग क्वेश्चंस होते हैं, जो हमें लॉन्ग लॉन्ग क्वेश्चंस आंसर लिखने होते हैं, तो उस पर आप लोग को मार्क्स आसानी से मिल जाते हैं। बीच में अगर आपका कहीं गलती भी होता है तो टीचर वहाँ पे ध्यान नहीं दे पाते हैं, क्योंकि उनको कॉपी जल्दी साइन करनी है। तो इस वजह से अगर आपने अच्छे से सिर्फ पूरा लिखा हुआ है, पूरा अगर आपने लिखा है, बीच बीच में आपका मिस्टेक भी है, तो इससे आपको नंबर मिल जाएगा, आपके वहाँ पे नंबर नहीं कटेंगे, क्योंकि टीचर को जल्दी से जल्दी कॉपियों की चेकिंग करनी होती है, तो पूरा वो सेंटेंस पढ़ेंगे भी नहीं। ठीक है, तो इससे स्टूडेंट्स को थोड़ा सा बेनिफिट भी मिलेगा। Earlier the daily target to evaluate the answer sheet was set at 22। देखो, इससे पहले क्या था कि आ, हर दिन जो कॉपियों की चेकिंग हो रही थी वो हर दिन 22 कॉपियों की चेकिंग हो रही थी, बट इस साल क्या हो रहा है, this year the schools have been given a target of completing 35 answer sheets daily. लेकिन इस साल स्कूलों को एक दिन में 35 आंसर शीट्स डेली जो है कॉपियों की चेकिंग करने के लिए बोला गया है। तो ऑब्वियसली जो रफ्तार है वो दोगुने यहाँ पे की गई है, तो रिजल्ट भी आप लोग के अच्छे आने के यहाँ पे चांसेस हैं। ठीक है, इसके बाद आगे इसमें दिया गया है कि the report suggested that the CBSE 10 and 12 term 2 exam results are likely to be released before July 2022। यानी कि जो रिजल्ट है वो जुलाई से पहले निकालने की जो है तैयारी चल रही है। ठीक है, तो रिजल्ट जो है वो काफ़ी जल्दी आप लोग के निकल जाएंगे, ताकि जो सेशन है वो ज़्यादा और लेट नहीं हो, क्योंकि ऑलरेडी जो एग्जामिनेशन है वो लेट से शुरू हुई है, जिसके कारण जो सेशन है वो लेट हो रही है। ठीक है, तो कोशिश किया जा रहा है कि रिजल्ट जल्द से जल्द निकाला जाए।
अब चलिए हम आगे वेटेज के बारे में समझते हैं, जो कि सीबीएसई ने अपने एक सर्कुलर में ऐसा लिखा हुआ था कि the weightage of term one and term two will be decided at the time of declaration of term two results and accordingly the final performance will be calculated. देखो यहाँ पे सीबीएसई ने कहा था कि टर्म वन और टर्म टू का जो रिजल्ट है, जो फाइनल रिजल्ट हम बनाएंगे टर्म टू का, तो उस टाइम डिसाइड करेंगे कि वेटेज क्या रहेगा। तो अभी सीबीएसई इसके लिए जल्द ही जो है कोई ना कोई नोटिफिकेशन, कोई सर्कुलर निकालेगी वेटेज को लेके, लेकिन स्टूडेंट्स को डिमांड करना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे बच्चों के कमेंट्स मुझे देखने को मिले जिसमें बच्चे ये चाह रहे हैं कि हमारी जो रिजल्ट है वो आइदर ऑफ टू टर्म से में हो, यानी कि जिस टर्म में उनका ज़्यादा मार्क्स आया है तो उस वैसे जो रिज़ल्ट है वो निकाली जाए। तो इसके लिए आप लोग को जो है ट्विटर पे ट्वीट करना पड़ेगा, तभी जाके आपके जो रिज़ल्ट है वो इस तरह से निकाले जाएंगे आइदर ऑफ टू टर्म्स में, ऐसे निकाले नहीं जाएंगे। क्योंकि हमने कई बार ऐसा देखा हुआ है कि स्टूडेंट जैसा डिमांड करते हैं सीबीएसई को वैसा करना भी पड़ता है। 2021 में अगर एग्जामिनेशन कैंसिल हुआ है तो इसके पीछे का रीज़न भी यही था कि स्टूडेंट्स ने डिमांड किया, ट्वीट पे ट्वीट करते रहे, तो जिसके वजह से जो एग्जामिनेशन है वो कैंसिल हुई थी। पोस्टपोन भी इसी वजह से हुई थी क्योंकि जो बच्चे थे वे ट्वीट पे ट्वीट कर किए जा रहे थे, ठीक है। और सिलेबस भी रिड्यूस भी इसी वजह से हुआ था क्योंकि जब तक कि आप मांग नहीं करोगे तब तक आपकी मांगों को पूरा भी नहीं किया जाएगा और सीबीएसई अपने अनुसार वेटेज निकाल देगी। तो अगर आप चाहते हो कि टू टर्म्स में जो भी आपका आइदर ऑफ टू टर्म्स से रिलेटेड आपके रिजल्ट होने चाहिए, जो भी आपका बेस्ट रहा हो, best of two terms result, तो इसके लिए आपको ट्विटर पे ट्वीट करना पड़ेगा। मैंने ट्वीट किया हुआ है, ठीक है, तो ज़्यादा से ज़्यादा आप उस ट्वीट को रिट्वीट करते रहें, ठीक है। रिट्वीट अगर आप करोगे तो वो सीबीएसई तक जाएगी और ऑब्वियसली उसके बारे में सीबीएसई सोचेगी और फिर रिजल्ट अच्छा निकालेगी। तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और जो उस ट्वीट को आप जो है ज़्यादा स्टूडेंट में शेयर करें ताकि वो जो ट्वीट है वो रिट्वीट हो और आपके जो भी टू टर्म्स बेस्ट होंगे उस पर आपके रिजल्ट निकाले जाए, ठीक है। यहाँ पे कुछ चीज़ें और मैं आप लोग को बताना चाहूँगा कि अगर अगर यहाँ पे जो भी आपके बेस्ट होंगे उस पर टू टर्म्स में जो आपका बेस्ट है उस पर रिजल्ट निकालता है तो आपके लिए किस प्रकार से ये यूजफुल होगा। तो यहाँ पे आपको मैं आपको छोटी सी जानकारी देना चाहूँगा। देखो, आपके टोटल थ्योरी पेपर में फोर्टी मार्क्स के एग्जामिनेशन हो रहे हैं और टेन मार्क्स का आपका इंटरनल असेसमेंट हो रहा है। सपोज that term one में आपने कम नंबर ऑब्टेंड किया, ग्यारह नंबर ऑब्टेंड किया, ठीक है, और टर्म टू में आपने ज़्यादा मार्क्स ऑब्टेंड किया, और हो सकता है किसी स्टूडेंट्स ने टर्म वन में ट्वेंटी फाइव ऑब्टेंड किया हो, टर्म टू में दस मार्क्स ऑब्टेंड किया हो, तो ऐसा पॉसिबिलिटी है, तो नंबर कम हो जाएगा इससे आपका, ठीक है। तो अगर थर्टी सेवेंटी का भी रेशियो होगा तो उसमें भी लॉस है बहुत सारे स्टूडेंट्स का, कुछ का तो बेनिफिट है बट ज़्यादातर लोगों का उसमें लॉस ही होगा, ठीक है। तो दोनों कंडीशन पे आपका लॉस है, फ़ायदा आपका तभी होगा जब आपका फिफ्टी फिफ्टी परसेंट निकलेगा, या तो फिर बेस्ट ऑन टू टर्म से रिलेटेड निकलेगा, ठीक है। तो सपोज़ करो कि 40 में आपने किसी भी एक टर्म में, सपोज करो फर्स्ट वाला टर्म मेरा एग्जामिनेशन अच्छा नहीं गया, सेकेंड टर्म में हमने 25 मार्क्स ले आया, ठीक है, और 10 में तो 9 सबको आने ही है, ओके। अब इन दोनों को जोड़ो, कितना हो गया, 9 5 14, कितना नंबर हो गया, 34 नंबर। अब ये जो 34 नंबर है इसको 100 में कन्वर्ट करना है, तो ये जो 100 में कन्वर्ट करेंगे वो कैसे करेंगे हम, प्रोरेटा बेसिस पे, जिस पे हमने आप लोगों को पहले बताया हुआ है और CBSE ने भी इसके बारे में ऑलरेडी लिखा हुआ है। देखो यहाँ पे लिखा गया है कि in the case of the पत्राचार विद्यालय या फिर private candidates as the students will be appearing only in the term two examinations. जो स्टूडेंट्स प्राइवेट कैंडिडेट्स वाले जो स्टूडेंट्स term 2 एग्जामिनेशंस में सिर्फ हिस्सा लेंगे, यानी कि term 2 एग्जामिनेशन सिर्फ देंगे, तो उनके जो प्रैक्टिकल या फिर थ्योरी के मार्क्स जो उनको मिलेंगे वो प्रो रट्टा बेसिस पर मिलेंगे, ठीक है, प्रो रट्टा बेसिस। तो वही मैं आप लोगों को प्रो रट्टा बेसिस ही समझा रहा था अभी, ठीक है। प्रो रट्टा बेसिस यही होता है कि जो भी आपने अभी मार्क्स ऑब्टेन किए, सपोज करो 35 ही मार्क्स आपका आया है, तो 35 मार्क्स अगर आपका आया है तो इसको 100 में कन्वर्ट करना है, ठीक है। जो सिर्फ एक ही टर्म का एग्जामिनेशन दे रहे हैं तो ऑब्वियसली उसको तो 100 में कन्वर्ट करना भी पड़ेगा। तो अगर आए मतलब बेस्ट ऑफ टू टर्म्स के बारे में अगर हम बात कर रहे हैं तो जो भी हमारा अच्छा मार्क्स रहा है अगर उसके लेके हम रिजल्ट निकालें तो वहाँ पर भी हमें प्रो रट्टा बेसिस यूज़ करना पड़ेगा। तो बेस्ट ऑफ टू टर्म से अगर रिलेटेड हमारी रिजल्ट निकलती है तो वहाँ पर भी प्रोराटा बेसिस यूज होगा ही होगा, या फिर वेटेज के अनुसार भी निकलती है 30-70, तो वहाँ पर भी प्रोराटा यूज होगा। तो प्रोराटा बेसिस पे अगर इसको हम 100 में कन्वर्ट करें तो आपके देखो मार्क्स कितने ज़्यादा बढ़ जाएंगे, 35 मार्क्स आपका आया हुआ है, ठीक है। टोटल 50 नंबर के एग्जामिनेशन हुए थे और 100 से आप इस तरह से मल्टीप्लाई कर दो, इसको इस तरह से काट दो, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, कितने मार्क्स हो गए, 70 मार्क्स। देखो आपके 70 मार्क्स आ जा रहे हैं, ठीक है। मतलब सोचो कि आपने सिर्फ 25 मार्क्स ही ऑब्टेंड किया था दोनों टर्म में, किसी भी एक टर्म में से, ठीक है, दोनों टर्म में से किसी एक में अगर हमने 25 मार्क्स ऑब्टेंड किया है तो आपका डायरेक्ट 70 मार्क्स जा रहा है। तो ये आप लोग के लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। मतलब कोई भी स्टूडेंट्स सेकेंड डिवीज़न नहीं करेगा, सब फर्स्ट कर जाएंगे अगर आइदर ऑफ टू टर्म से एग्ज़ाम जो रिजल्ट है वो निकलती है तो। तो स्टूडेंट्स के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिट है और मैं ये चाहता हूँ कि ये स्टूडेंट्स के फेवर में हो और जो भी बेस्ट ऑफ टू टर्म से रिजल्ट है उस पर ही निकले। और लेकिन इसके लिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा ट्वीट करना पड़ेगा, जब तक आप ट्वीट नहीं करोगे तो फिर आपके मांगों को पूरा नहीं किया जाएगा, ठीक है। तो डिस्क्रिप्शन पे मैंने अपना Twitter Link दे रखा है, तो आप चाहो तो वहाँ पे जाके ट्वीट जो है मैंने किया है उसको रीट्वीट आप करते रहो, ठीक है। और एक चीज़ और यहाँ पे मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि अगर सपोज that may be कि किसी स्टूडेंट का अगर कंपार्ट लग जाता है तो उनकी जो सिलेबस होगी, यानी कि जो कंपार्टमेंटल की जो एग्जामिनेशंस होगी वो देखो सेकेंड टर्म के ही बेसिस पे लिया जाएगा, फर्स्ट टर्म से उनका कोई मतलब फिर नहीं रह जाएगा, तो देखो यहाँ पे कितना मतलब देखा जाए कि cbse भी यहाँ पे देख रही है और समझ रही है कि जो रिज़ल्ट है वो term 2 ही के बेसिस पे निकाला जाएगा। तो यहाँ पे cbse ने एक हिंट भी दे दिया है कि हाई चांसेस है, ये हाई चांसेज और cbse भी चाह रही है कि term 2 बेसिस पर ही रिजल्ट देखा जाए, ठीक है। टर्म 1 का ऑब्वियसली जो है वो हाई चांसेस है कि वेटेज कम होगा, या तो फिर स्टूडेंट डिमांड करते हैं तो Best of Two Terms का भी रिजल्ट निकाला जा सकता है, ठीक है। पॉसिबिलिटी कुछ भी है, लेकिन जैसा स्टूडेंट मांग मांग रखेंगे रिजल्ट वैसे ही निकाला जाएगा, ठीक है। अभी cbse ने कुछ भी डिसीजन नहीं लिया है, डिसीजन जब रिजल्ट तैयार होगा तो उस टाइम लिया जाएगा, ठीक है। अभी फ़िलहाल ऐसा कुछ भी डिसीजन नहीं लिया गया है। तो अभी से आप मांगों को रखो, ट्वीट पे ट्वीट करो, आपकी मांगें ज़रूर पूरी होंगी। कई बार ऐसा ऑलरेडी हुआ है, ठीक है। सो आज के लिए बस इतना ही। बाकी अगर कुछ आपको पूछना होगा तो आप कमेंट ज़रूर कर दे। Thank you.